दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम टोटल पाँच शेयर्स को कवर करने वाले हैं। IRCTC, TATA MOTORS, WIPRO LIMITED, साथ ही साथ बात करेंगे हम यहाँ पर TRIDENT LIMITED और TTML को लेकर भी यहाँ पर एक बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले IRCTC के बारे में। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। IRCTC जहां कल ही के दिन आपको इसके एनुअल जनरल मीटिंग भी देखने को मिल चुकी है। हालांकि एनुअल जनरल मीटिंग के आउटकम्स आना अभी बाकी है। जैसे ही एनुअल जनरल मीटिंग के आउटकम्स निकल कर आ जाएंगे आपको हमारे Telegram Channel से अपडेट कर दिए जाएंगे। अगर आपने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बहुत सारे इन्वेस्टर्स को, बहुत सारे हमारे फैमिली मेंबर्स को कंफ्यूजन भी होगा, इसीलिए मैं आपको यहाँ पर कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट भी चेक करवा देता हूँ। आज ही के दिन सिर्फ एक ही अनाउंसमेंट हमें देखने को मिल रही है, वो भी चेंज इन डायरेक्टर्स की देखने को मिल रही है। तो अभी IRCTC ने अपने एजीएम के आउटकम्स डिक्लेयर नहीं करे हैं। जैसे ही आउटकम्स आएंगे आपको हमारे चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे। आज के दिन जो IRCTC से रिलेटेड बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है वो भी आप देख सकते हैं। IRCTC ने अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू यहाँ पर एक अपडेट डिक्लेयर करी है कि वो जैसा एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव लॉन्च आपको दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर देखने को मिला है, जिससे कंपनी को ऑलमोस्ट अगर हम यहां पर एक्सपर्ट्स की माने तो लगभग 60 लाख रुपए की इनकम दिल्ली के एक लॉन्च से होने वाली है। तो यहां पर कंपनी यानी कि IRCTC सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक IRCTC 12 और शहरों में एग्जीक्यूटिव लॉन्च शुरू करने वाली है। जी हां दोस्तों, जिसमें पटना, वाराणसी, लखनऊ और चंडीगढ़ शामिल होंगे। तो यहां पर बहुत बड़ी अपडेट्स IRCTC को लेकर निकल कर आ रही है। आप तारीख भी कंफर्म कर सकते हैं, 22 सितंबर 2021 आज ही के दिन CNBC आवाज़ की तरफ से ये अपडेट निकल कर आ रही है। तो अगर आपने IRCTC के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो डेफिनेटली यहां पर आप अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं अनदर शेयर्स के बारे में। IT sector की दिग्गज कंपनी WIPRO LIMITED की तरफ से भी एक बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है। WIPRO LIMITED के ट्रेडिंग सेशन को अगर आप देखेंगे तो आज के दिन शेयर्स ने छह सौ चौहत्तर रुपये का हाई बनाया। उसके बाद में हमें जो इसकी क्लोजिंग है वो एक रुपये नब्बे पैसे के अपवर्ड में यहाँ पर देखने को मिल रही है। हालांकि WIPRO LIMITED की तरफ से भी जो यहाँ पर ऑफिशियल अपडेट्स निकल कर आई है, अपडेट मैंने आपके सामने ओपन कर ली है। 22 सितंबर 2021 आज ही के दिन की यह न्यूज़ है, जिसमें आप देख सकते हैं WIPRO LIMITED, a leading global information technology consulting and business process services company, today released a report indicating that leaders in cloud adoption approach their cloud journey differently than beginners, enabling them to achieve a 10x greater annualized return on investment. तो कंपनी ने यहाँ पर जो रिपोर्ट जनरेट करी है, जो रिपोर्ट डिक्लेयर करी है, उसके अंदर जो अपनी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का डाटा डिक्लेयर करा है, वो लगभग 10 गुना तेजी से इंक्रीज हुआ है। तो अल्टीमेटली बहुत ही शानदार न्यूज़ हमें WIPRO लिमिटेड की तरफ से आते हुए देखने को मिल रही है। इस न्यूज़ का इंपैक्ट भी आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में WIPRO लिमिटेड के अंदर देखने को मिल सकता है। अगर पिछले एक महीने के चार्ट पैटर्न को अगर आप चेक करेंगे तो WIPRO लिमिटेड ने पिछले एक महीने के अंदर भी बहुत ही शानदार रिटर्न्स यहां पर अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दिए हैं। लगभग साढ़े छः परसेंट तक की शानदार तेजी हमें WIPRO के अंदर देखने को मिली है। और अगर आपने लॉन्ग टर्म पर्पज से WIPRO के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो डेफिनेटली आप यहां पर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं TTML के बारे में, यानी कि टाटा टेली सर्विसेज महाराष्ट्र लिमिटेड की तरफ से भी एक बड़ी अपडेट्स यहां पर हमें आते हुए देखने को मिल रही है। जैसा कि आपको पता है कि टाटा का सुपर ऐप अभी कुछ गवर्नमेंट पॉलिसीज के कारण उसे पेंडिंग कर दिया गया है, यानी कि उसे अभी लॉन्च नहीं किया जा रहा है सितंबर मंथ में। लेकिन जब भी सुपर ऐप को लॉन्च किया जाएगा डेफिनेटली उसका इंपैक्ट आपको TTML की शेयर प्राइस के अंदर भी देखने को मिलेगा। लेकिन आज ही के दिन हमें TTML के अंदर एक शानदार न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं आज ही के दिन ये न्यूज़ निकल कर आई है। आप डायरेक्ट ऑफिशियली TTML को सर्च करके भी इस न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। इसमें लिखा है TTML यानी कि टाटा टेली सर्विसेज महाराष्ट्र लिमिटेड, या यूं कहें कि Tata tele services business services limited has introduced industry's first customer experience platform, enabling a complete digital experience for their enterprise customers and partners. तो यहाँ पर कंपनी ने कस्टमर्स एक्सपीरियंस प्लेटफॉर्म आज ही के दिन यहाँ पर लॉन्च किया है, जिससे जो यहाँ पर कस्टमर्स को जितनी भी यहाँ पर दिक्कतें हैं, पार्टनर्स को जितनी भी दिक्कतें हैं, उनसे यहाँ पर डायरेक्ट इंटैक्ट हो पाएगी company. CEP will enable the channel partners and TTBS team to easily communicate about specific products related details to the customers. तो यहाँ पर डायरेक्ट कस्टमर से कनेक्ट होने के लिए यहाँ पर TTML ने ये सर्विसेज स्टार्ट करी है। हालांकि इस सर्विसेज का इम्पैक्ट TTML की शेयर प्राइस के ऊपर कैसा आपको देखने को मिलता है वो तो कल ही के दिन हमें ट्रेडिंग सेशन में पता पड़ेगा। लेकिन अगर हम TTML के फंडामेंटल्स नंबर्स की बात करें तो डेफिनेटली कंपनी ने जो अपने जून क्वार्टर के नंबर्स डिक्लेयर किए थे, काफ़ी रिकवरी वाले नंबर्स हमें देखने को मिले थे और शानदार परफॉर्मेंस हमें यहां पर क्वार्टर टू के रिजल्ट में भी देखने को मिल सकती है। तो यदि आपने TTML के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, आप प्रॉफिट में हैं तो डेफिनेटली आप पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं। आप लॉस में हैं तो यहाँ पर आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करने के बाद में इस शेयर्स के अंदर एवरेजिंग कर सकते हैं। दोस्तों बात करें TRIDENT लिमिटेड की, तो TRIDENT लिमिटेड के अंदर आज के दिन हमें एक पॉजिटिव क्लोजिंग यहां पर देखने को मिल रही है। लेकिन साथ ही साथ अगर हम TRIDENT लिमिटेड के चार्ट पैटर्न को चेक करें तो TRIDENT लिमिटेड का जो चार्ट पैटर्न है वो बहुत ही शानदार तरीके से ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिल रहा है, जिस कारण से अब बहुत ही जल्दी आपको इस शेयर्स के अंदर एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। उसके पहले अगर हम TRIDENT लिमिटेड के वॉल्यूम बेस्ड काम की तरफ नजर मारें तो आज एनएसई के अंदर TRIDENT लिमिटेड की एक करोड़ अट्ठारह लाख पिचासी हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई है, जिसके सामने लगभग पचास लाख सत्तासी हज़ार क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। तो यदि आपने TRIDENT के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर TRIDENT लिमिटेड के चार्ट पैटर्न को भी देखेंगे तो यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज को पार करते हुए अब कंपनी एक बड़ा ब्रेकआउट बनाकर दे सकती है और वापस इस शेयर्स के अंदर आपको शानदार मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों बात करें TATA MOTORS की तो TATA MOTORS के अंदर आज के दिन आपको शानदार मूवमेंट देखने को मिले, लगभग ढाई से पौने तीन परसेंट तक की तेजी आज के दिन आपको TATA MOTORS के अंदर देखने को मिली। और जैसा कि हमने आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में भी बताया था कि यदि आपने TATA MOTORS के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर कल ही के दिन हमें जो न्यूज़ आते हुए देखने को मिली थी जिसमें TATA MOTORS ने अपने कमर्शियल व्हीकल्स की जो प्राइजेस है उसे इंक्रीज करने का डिसीजन लिया है। जो नए प्राइजेस है वो फर्स्ट अक्टूबर से इफेक्टिव हो जाएंगे। तो अल्टीमेटली इस न्यूज़ का इंपैक्ट आज के दिन हमें एक पॉजिटिव वे में देखने को मिला, जिस कारण से TRIDENT लिमिटेड की शेयर प्राइस लगभग ढाई से पौने तीन परसेंट तक बढ़ चुकी है। अगर आपने TRIDENT के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो सिर्फ, सिर्फ यहां पर आठ दिन रह गए हैं TRIDENT लिमिटेड के सितंबर मंथ के नंबर्स डिक्लेयर होने में। तो यहां पर अगर आपने पोजीशंस बनाए रखी है तो डेफिनेटली आप पोजीशंस को कंटिन्यू रख सकते हैं, क्योंकि TRIDENT लिमिटेड जैसे ही अपने सितंबर मंथ के नंबर्स डिक्लेयर कर देंगे उसके बाद में आपको ओवरऑल क्वार्टर का सिनेरियो भी पता पड़ जाएगा कि क्वार्टर वन के कंपेयर में क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट कैसे आ सकते हैं। तो यदि आपने TATA MOTORS के अंदर पोजीशंस बनाए रखी है तो डेफिनेटली आप अपनी पोजीशंस को यहां पर कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।